नमस्ते दोस्तों, आप सभी की डिमांड पे आज हम चना दाल वाला कद्दू बनाएँगे। एक दिन हमने फ़ोटो डाली थी तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। ये सब्ज़ी खाने में वैसे ही भी बहुत अच्छी लगती है और ठंडी गर्मियों में तो बहुत अच्छा लगता है ये। ये कद्दू बहुत अच्छा आता है गर्मियों में। उसके लिए हमने कद्दू ले लिया एक के जी। अब इसको काट लेना है। कटवा के लाए थे कद्दू क्योंकि ये दो ढाई किलो का कद्दू था। अब इसको काट लेना है, थोड़ा बड़े पीस में ही काटेंगे तो सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। और चने की दाल पहले से ही भिगो के रख देना है। जैसे एक किलो की कद्दू है तो इसमें चार पाँच मुट्ठी चने की दाल लगती है, तब अच्छा लगता है कद्दू। बढ़िया सा काट लेना है कद्दू। ये थोड़ा सा पीला कद्दू है, इससे बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी। बहुत ज़्यादा हरा रहता है तो इतना अच्छा नहीं लगता है। अब इसको धो लेना है। साथ में चने की दाल भी धो लेना है। दाल भी अच्छे से फूल चुकी है। अगर कभी भूल जाए चने की दाल भिगोना तब भी बन जाती है सब्ज़ी। थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में। देखिए, एक किलो कद्दू के लिए हमने इतनी दाल भिगोई थी तो फूल की ज़्यादा हो गई है, लेकिन परफेक्ट है दाल। पाँच मोटी भिगोने पर इतनी दाल हो गई है। अब मसाला पीस लेना है। उसके लिए हमने सिलबट्टा का यूज़ किया। सिलबट्टे का मसाला पीसा बहुत अच्छा लगता है। इसमें नमक, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची, धनिया, हल्दी और लहसुन ले लिया है। इतनी सारी चीज़ें पीस लेना है और बड़ी इलायची भी डाल दिया है। अगर आपको प्याज पसंद है तो प्याज भी पीस सकते हैं। पहले हल्दी को कूट लेना है। जब हल्दी कूट जाती तो बहुत आसानी से महीन हो जाती है, नहीं तो ऐसे पिसती नहीं है। अब पानी डाल के मसाला पीस लेना है, तभी मसाला बहुत जल्दी फूट जाता है। थोड़ा सा मेहनत लगती है, लेकिन सिलबट्टे की पीसा मसाला की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। बिल्कुल देसी तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। पानी डाल डाल के मसाला पीस लेना है तो बहुत जल्दी महीन हो जाता है। देखिए बढ़िया सा मसाला पिस चुका है। अब इसको निकाल लेना है प्लेट में। ये सब्ज़ी चावल रोटी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। बढ़िया चटपटी सब्ज़ी बनती है। और इस समय कद्दू का सीज़न भी आ गया है तो अच्छी लगती है सब्ज़ी। इसके साथ दाल बनाने की ज़रूरत नहीं रहती क्योंकि दाल इसमें पहले से ही पड़ी रहती है। अब चूल्हा जला लेना है।
इस सब्ज़ी को लोहे की कढ़ाई में बनाएँगे तो बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है सब्ज़ी। लोहे की कढ़ाई ले लिया है। अब लेवा लगा देना, मिट्टी का भी लेवा लगा सकते हैं। आज हमने कपड़े धोने वाले पाउडर का लेवा लगा दिया, इससे भी कढ़ाई बहुत जल्दी छूट जाती है। ज़्यादा कोयला नहीं चिपकता है। अब सरसों का तेल डाल दिया, सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है और मेथी डाल देना। जब मेथी पक जाए तो आधी मेथी निकाल देना है, क्योंकि इसकी खुशबू चली जाती है तेल में। अब सौंफ डाल दिया है और हींग डाल दिया है। अब प्याज डाल दिया है, प्याज को भी अच्छे से भून लेना है। अब मसाला डाल देना है प्याज भुनने के बाद और मसाले को भी अच्छे से पका लेना है। देखिए कितना बढ़िया मसाला पकने लगा है, तेल बाहर हो रहा है। जब तेल अलग होने लगता है, समझ लीजिए मस, मसाला पक चुका है। अब इसमें कद्दू डाल देना है और वही दाल डाल देना है चना वाली। अब अच्छे से चला देना है और जो प्लेट में मसाला लगा था उसमें पानी डाल के इसी में डाल देना है। अगर नरम कद्दू है तो पानी मत डालिए, ऐसे भी पानी छूटेगा कद्दू में, लेकिन ये थोड़ा सा कड़ा कद्दू था इसलिए थोड़ा सा पानी डाल दिया है। कड़ा क्या मतलब थोड़ा सा बड़ा कद्दू था। जो बतिया कद्दू आते हैं छोटे छोटे, उसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती क्योंकि उसमें पानी पहले से ही छूटता है। इसमें भी छूटता है लेकिन कम छूटता है। अब बीच बीच में चलाते रहना है और कद्दू को पका लेना है और मीडियम आंच पे ही पकाना है। देखिए कद्दू पक चुका है। अभी बहुत अच्छे से गला नहीं, इसलिए कलछी से थोड़ा सा काट देना है, जिससे सब्ज़ी बहुत अच्छी बन जाती है। थोड़ा सा मैसी हो जाती है सब्ज़ी। अब आम की सूखी खटाई है, उसको डाल देना और गुड़ डाल देना है मीठे के लिए। अगर आपको पसंद है गुड़ चीनी तो डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी बना सकते हैं। अगर खटाई नहीं है तो आम चूर डाल सकते हैं, उससे भी खट्टा हो जाता है। सब्ज़ी बढ़िया से पक के तैयार हो चुकी है। अब थोड़ा सा खर कर लेना है, इसको खोल देना है, अब ढकना नहीं है, जिससे जो पानी है सूख जाएगा। तब सब्ज़ी अच्छी लगती है, चिपचिपाती नहीं है सब्ज़ी फिर। बीच बीच में चलाते रहना है।
देखिए सब्जी बनके तैयार हो चुकी है, बढ़िया सी सब्जी बन चुकी है। इसको चावल रोटी के साथ सर्व करिए, बहुत अच्छी लगती है। पानी बहुत अच्छे से सूख चुका है, परफेक्ट हो गई है सब्जी। अब इसको उतार लेना है। चावल रोटी हमने बना लिया है पहले से ही। अब इसको सर्व कर देना है। देखिए कितनी टेस्टी सब्जी लग रही है। आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा ये सब्ज़ी। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। देखिए आप लोगों के लिए सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। आइए खाइए दोस्तों।